नमस्कार दोस्तों, India ki Baat में आप सबका स्वागत है। आज चर्चा में हमारे साथ मौजूद हैं मुकुल सरल और अदिति, आप सबका स्वागत है। जिस तरह से हम देख रहे हैं कि Modi सरकार ने जैसे ही सत्ता संभाली, ठीक उसके बाद जिस तरह का हंगामा शुरू हुआ है, जिस तरह से मुद्दे एक के बाद एक सामने आ रहे हैं, उससे लग रहा है कि बड़े पैमाने पे जो चीजें पर्दे के पीछे छुपाने की कोशिश हो रही थी वह सतह के ऊपर आ गई और इसकी सबसे बड़ी निशानी है NEET घोटाला। जी हां, वह परीक्षा जिससे बनते हैं बच्चे डॉक्टर, उसमें जिस तरह से 24 लाख बच्चों के भविष्य पर खिलवाड़ किया गया और आज की तारीख तक सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है, लेकिन सरकार है कि चुप है। तो पहला मुद्दा इस पे हम चर्चा करेंगे और दूसरा मुद्दा मोदी तीन, क्या फर्क है, क्या चाल चरित्र चेहरा वही है, गठबंधन की लटकन है, क्या बदला है आखिर मोदी तीन में? क्योंकि बड़ा कयास लग रहा था कि पहली बार मोदी जी गठबंधन की सरकार चलाने जा रहे हैं, दो दो बैसाखियां हैं, जनता दल यू और टीडीपी, और दोनों ही अपने एजेंडे पर काफी मुखर दिखाई दे रहे थे, कम से कम मंत्रिमंडल बनने से पहले। अब क्या स्थिति है, इस पे हम चर्चा करेंगे। और तीसरा मुद्दा रहेगा RSS, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। अचानक ही दिखाई देता है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक अहम भूमिका में आने की कोशिश कर रहा है। जिस तरह से उसके प्रमुख मोहन भागवत बाकायदा Modi सरकार, अहंकार, मणिपुर, इन सब पर बात करते हैं और उस बात को हमारा ग्रेट मीडिया हेडलाइंस तो बनाता ही है, उस पर एडिट भी लिखता है, मानो उसकी एक मॉरल अथॉरिटी अलग है। RSS के इस शातिराना दांव पर भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो देश के सामने सवाल है, जलता हुआ सुलगता हुआ Modi सरकार से जवाब मांगता हुआ, वह है NEET यूजी घोटाला। कौन है इसके पीछे? 24 लाख बच्चों का भविष्य, और आज तलक कुछ भी नहीं हुआ, कोई इंक्वायरी नहीं। पहला मामला ऐसा है जिसमें जिस सिस्टम ने आर, पूरा का पूरा आरोप जिस पे लगा हुआ है, उसी सिस्टम से कह दिया गया कि आप ही जांच कर लीजिए, और उसी का चेयरमैन जांच करता है। कोई सीबीआई इंक्वायरी नहीं। और तो और Modi सरकार और खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi एक शब्द अभी तक नहीं बोलते, जबकि देश भर में छात्र सड़कों पर हैं, उनके अभिभावक, उनके पेरेंट्स सड़कों पर हैं, अदालत का दरवाजा खटखटा रहे हैं बार बार बार। सुप्रीम कोर्ट ने बस इतना कहा है, अभी राहत मिली है कि 23 जून को जिन डेढ़ हज़ार से अधिक बच्चों को grace marks दिए गए, उनका दोबारा से एग्ज़ाम होगा और तीस तक सारा मामला क्लियर होना चाहिए। लेकिन जवाबदेही किसी की नहीं। यह क्या चल रहा है, इस पर क्या है पंच, मुकुल बताएँगे।
भाषा मेरा साफ़ मानना है कि NEET ना तो NEET है ना क्लीन है। 24 लाख बच्चों की जैसे बात है, उनके भविष्य से वाकई खिलवाड़ हुआ है। और अब तक जो दिख रहा है कि इसे उजागर करने की बजाय छिपाने और लीपा पोती की कोशिश है।
अदिति, क्या है इस पे आपका पंच?
भाषा मेरा ये मानना है कि NEET पर तो ये अभी पकड़े गए हैं, इससे पहले सुएट वगैरह जो भी है, एनटीए की इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी है, इतने सारे बच्चों के भविष्य के साथ, उनके जीवन के साथ खिलवाड़ है, इसमें सिर्फ़ एक इंटरनल इंक्वायरी नहीं चलेगी, मेरे हिसाब से एक थर्ड पार्टी इंक्वायरी बहुत ज़रूरी है। आपका पंच भाषा?
मेरा बिल्कुल साफ़ मानना है कि यह सिस्टम का फेलियर है। इसमें तमाम लोग मिले हुए हैं और इसका पर्दाफाश होना देश के भविष्य के लिए बहुत ज़रूरी है। MODI सरकार को जवाब देना चाहिए कि 4 जून से अब तक कोई इंक्वायरी क्यों नहीं हुई, वे चुप क्यों हैं, सीबीआई इंक्वायरी से क्यों दिक्कत है, किसे बचाने की कोशिश कर रही है सरकार। मुकुल, एक बात बहुत साफ़ दिखाई देती है कि अगर छात्र सड़कों पे ना आते, अगर पेरेंट्स सामने ना आते, अगर वे खुद अपना हलफनामा लेकर ना दर दर भटक रहे होते, तो शायद उन्होंने सोचा होगा कि 4 जून को आ, क्योंकि सब जनता जनार्दन देख रही होगी कि सरकार किसकी बन रही है, लोकसभा का रिज़ल्ट आ रहा है, फटाफट मामला रफा दफ़ा हो जाएगा।
बिल्कुल, तो सबसे बड़ा क्वेश्चन तो यही है और छात्रों ने भी पूछा, चार जून सबको पता है, NEET को भी पता है, एनएटी को भी पता है कि भाई ये आज लोकसभा चुनाव का परिणाम आ रहा है, देश का भविष्य तय हो रहा है। उसी शोर में उन्होंने सोचा कि हम इसका परिणाम घोषित कर दें और वो कोई ड्यू डेट नहीं थी, वो उससे पहले उसके दस दिन बाद आना था।
चौदह था।
जी, तो चार जून को ये लाया गया। तो इसमें सवाल तो ये है कि कुछ छिपाने की कोशिश वहीं से लगने लगी। फिर जिस तरह की चीजें आई कि 720 में से 720 नंबर हैं, ये एक बड़ा क्वेश्चन था। फिर ये था कि कुछ नंबर हो नहीं सकते, तो वो बाद में बताया गया कि ये ग्रेस मार्क दिया गया। अब ग्रेस मार्क को रद्द कर दिया गया, री एग्जाम कराया जा रहा है। लेकिन ये पंद्रह बच्चों का सवाल नहीं है, 24 लाख बच्चों का सवाल है। और इसमें कई क्वेश्चन उठते हैं जिसका जवाब NEET, एनएटी, जैसे आपने सीयूटी की भी बात की, उसके भी एग्जाम में इतनी अनियमितता हुई है, इतने खिलवाड़ हुए हैं। एनएटी जो ये जेई और सीयूटी और NEET ये परीक्षाएँ कराता है, देश की सबसे बड़ी परीक्षाएँ जिसमें लाखों बच्चे बैठते हैं, उनके साथ ऐसा खिलवाड़ ये अपने आप में अक्षम्य है और मुझे लगता है कि इस पर एक बड़ी जांच होनी चाहिए।
अदिति, एक बात जो बहुत साफ़ दिखाई दे रही है कि जो लोग मैटर करते हैं, जो सरकार चला रहे हैं, जो पूरा सिस्टम चला रहे हैं, वो इस पे क्रिमिनल साइलेंस बनाए हुए हैं।
जी।
मतलब कुछ हो ही हुआ ही नहीं है। अगर आप देखिए उनका एक्स प्लेटफॉर्म पर आ, सब चीजों पे वो रिएक्ट कर रहे हैं। कुवैत में होता है उस पर रिएक्ट करना चाहिए निश्चित तौर पर, लेकिन भारत में भी आपके बच्चे इतने बड़े पैमाने पे सड़कों पे उतरे हुए हैं, एक अकाउंटेबिलिटी नहीं। चार जून से लेकर आज हम बैठे हुए हैं, इतने दिन हो गए, किसी का हेड रोल नहीं होता, कोई कोई ज़िम्मेदारी नहीं है इसमें।
बिल्कुल भाषा। देखिए पूरे मतलब मंत्रालय चलो बन रहा है उसकी गहमा गहमी में, लेकिन भाजपा जो है एक नेशनल पार्टी है, कोई एक बड़े लीडर का कुछ तो कोई स्टेटमेंट आना चाहिए, प्रधानमंत्री का कुछ तो ट्वीट आना चाहिए, लेकिन आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि बिल्कुल साइलेंस है। और मैं मुकुल जी से भी अग्री कर रही हूँ कि ये दिन जो इन्होंने चूज़ किया है ना, ये बिल्कुल वो हेडलाइन मैनेजमेंट का चक्कर है कि कहीं ये उसमें <clears throat> दब के रह जाए। और जहाँ तक बच्चों का सवाल है, बच्चे देखिए जो लोग कोर्ट में गए 67 एक तो लोग बता रहे हैं आज तक 67 टॉपर्स रहे ही नहीं है, आंकड़े देख के आप बताइए। और दूसरा जो आप बच्चे बता रहे हैं कि 1500 बच्चे, वो भी वो लोग बताए जाते हैं रिपोर्ट्स में जो लोग कोर्ट में गए थे। तो आप क्या संदेश दे रहे हैं कि जो कोर्ट में जाएगा उसे हम grace marks दे देंगे? ये कितना गलत बात है। जो बेचारे दबे तबकों से आते हैं, कौन कोर्ट जा सकता है?
क्योंकि देखिए यहाँ पर एक और
ना संदेश बहुत
नहीं, एक
अहम बात है, नहीं
बुरा गया।
एक एक एक, जी जी।
मैं एक एक NEET को NEET को लेकर, क्योंकि NEET नया नहीं है, 2017-18 में इसे लेकर एक राजनीतिक विवाद भी हुआ। तमिलनाडु सरकार ने कहा कि हम इस NEET को नहीं जानते हैं, हम नहीं चाहते हैं इस NEET को, क्योंकि ये NEET समावेशी नहीं है, ये एक्सक्लूजन करता और इसमें बड़े पैमाने पर धांधलियों के लिए आपने चोर दरवाजे खोल रखे हैं।
जी। शुरू से लगे। हम्म।
ये ऑन रिकॉर्ड बोला एम के स्टालिन ने, और राजन कमेटी बनाई, बाकायदा एक अलग से कमेटी बनी जिसने जांच की और जिसने बताया कि NEET का ये जो स्ट्रक्चर है ये बहुत ही गड़बड़ है।
हम्म।
लेकिन फिर भी मोदी जी तो चुप ही रहे।
हाँ तो मैं एक इसमें करेक्शन कर दूँ थोड़ा सा, क्योंकि आज जब इतना दबाव हुआ, सुप्रीम कोर्ट में सुनवाइयाँ चल रही हैं, तो धर्मेंद्र प्रधान जो हमारे नए शिक्षा मंत्री हैं वो आज बोले हैं, आज तेरह जून को वो बोले हैं और उन्होंने कहा कि हम सब प्रमाणिक तौर पर साथ खड़े हैं और पूरी जांच के लिए तैयार हैं और ये है वो है, जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उन्हें थोड़ा सा लग रहा था कि ये होगा, तो आज बोलना जरूरी था।
उन्होंने आज।
लेकिन मैं एक सवाल और उठा रहा हूं, चाहे वो NEET की आ, मामला है, हर परीक्षा किसी का पेपर लीक हो रहा है, किसी में इस तरह से, तो कई चीजें जैसे शिक्षा माफिया, जो कोचिंग माफिया, शासन प्रशासन सब मिला हुआ है, तो एक भविष्य से खिलवाड़, और जो पैसा दे सकता है, पैसा कमजोर वर्ग तो दे नहीं सकता, तो यानी एक तो आप रोना रोते हैं कि भाई इस तरह से चीजें हैं और आरक्षण का रोना रो देते हैं, पर ये जो पैसे देकर सीटें खरीद रहे हैं उन पर भी एक कार्रवाई आपराधिक होनी चाहिए। और एक चीज और मैं भाषावत जोड़ दूं इसमें जरा सा, कि 650 मार्क्स जिसके आते हैं वो भी सी NEET में ये भी बहुत हाई मार्क है, बड़ी मुश्किल से 600 अब 650 इतने कॉमन हो गए क्योंकि 720 इतने आ गए या 718 719 इतने आ गए, उन्हें भी अच्छे सरकारी कॉलेज नहीं मिलेंगे।
नहीं मिले।
ये चिंता भी छात्रों की है कि ना आप सरकारी कॉलेज बढ़ा रहे हैं, ना आप सीटें बढ़ा रहे हैं और एग्ज़ाम करते हैं और फिर कहते हैं कि ये हो गया, पेपर लीक हो गया, यानी हर तरह की दिक्कतें हैं।
लेकिन यहाँ पर एक और एक और जो बड़ा बुनियादी आ, सवाल है, क्योंकि इसे देखते हुए मुझे व्यापम घोटाला याद आ रहा था कि मध्य प्रदेश में जो व्यापम घोटाला हुआ जिससे अनगिनत बच्चों का भविष्य कैसे चौपट हुआ, लेकिन शिवराज जी पर आरोप था, उस समय मुख्यमंत्री थे, आज वो देश के कृषि मंत्री हो गए हैं, तो हेड रोल्स कहीं होते दिखाई नहीं देते।
हाँ।
दूसरा बहुत अहम सवाल अदिति, ये जो परीक्षा है ये परीक्षा डॉक्टर बनाने की परीक्षा है और इस पर अनगिनत लोग लिख चुके हैं कि जो पूरा प्रोसेस अपनाया गया है, जो शिक्षाविद कृष्ण कुमार, उन्होंने कहा कि जो पूरा प्रोसेस है यह अपने आप में अच्छे डॉक्टर की गारंटी नहीं है।
जी।
लेकिन मेरा यहाँ तो सवाल दूसरा है कि अगर इतने बड़े पैमाने पर धांधली हुई और वह बच्चों की वजह से सामने आई, किसी ने कोई इन्वेस्टिगेटिव नहीं किया, काम किया, यहाँ पर सिस्टम नहीं जागा, अगर ये बच्चे सड़क पर नहीं आए होते जिनका भविष्य दांव पे लगा है, तो अब आप सोचिए डॉक्टर बनाने वाला जो एक पूरा मशीनरी है उसमें इतने बड़े कितने करोड़ों रुपए का लेन देन हुआ होगा ये हम क्या भी नहीं लगा सकते। लेकिन निश्चित तौर पर, क्योंकि आज तो जब हम बात कर रहे हैं विवेक तन्खा जो कांग्रेस के नेता हैं और मध्य प्रदेश से, उन्होंने बताया है कि 67 जो चुने गए हैं वो सब हरियाणा, बल्लभगढ़, फरीदाबाद से हैं।
जी जी।
तो इसका लगता है कि जो शिक्षा माफिया ऑर्गेनाइज हो गया है, आ, उसने पूरी तरह से NEET को कब्जे में ले लिया, लेकिन हेड रोल कहीं नहीं हो रहा, मतलब कोई जिम्मेदार नहीं, कोई गिरफ्तार नहीं, किसी की जवाबदेही नहीं।
हाँ, और भाषा आप जो कह रही है सिस्टम, मैं आपसे टोटली अग्री करती हूँ। ये जो आजकल सिस्टम बन गया है कि हर चीज का एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है, ठीक है, वो चाहे बहुत बड़ा अमीर अमीर ज्यादा हो या दबे कुचले वर्ग का हो, तो आपने कॉमन एंट्रेंस टेस्ट तो कर दिया, लेकिन एक्सेस देखिए आप दबे कुचले को, मतलब लोग अपनी पीएफ और ये सब तुड़वा के बच्चों को कोचिंग दिलवाते हैं जो गरीब तबके के लोग हैं। और इस तरह के खिलवाड़, आप जैसे कह रही है डॉक्टर जैसी चीजें जो जिंदगी को बचाने का काम है, उसमें ऐसे ऐसे उदाहरण सामने आए हैं कि कोई जो है वो फेल कर चुके हैं फिजिक्स में, इसमें, उसमें, लेकिन 720 आ गए।
जी, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में फेल है। हाँ।
तो इसके लिए एनटीए की जवाबदेही जो है वो बहुत जरूरी है, और एक जिसे कहते हैं ना जांच जो है वो थर्ड पार्टी बहुत जरूरी है।
और देखिए मैं मुकुल एक आखिरी चीज और पूछूंगी कि देखिए ऐसा नहीं जिस दिन एग्जाम हो रहा था उस दिन छात्र कह रहे थे चीख चीख के रो रो के कि गड़बड़ी हो रही है, अंग्रेजी वालों को हिंदी का अखबार पेपर दिया गया, हिंदी वालों को अंग्रेजी का पेपर दिया गया। एक सेंटर पे दो दो पेपर्स बांटे गए और उसके बाद उनसे कहा गया कि एक पेपर वापस ले लिया गया। यानी पूरा सिस्टम, जिस समय डिजिटल India ki Baat है, इतने विकास की बात है, आप एक एग्जाम इतने बड़ी धांधली, अगर उस समय NEET जाग गया होता और उस समय थोड़ी सी खोजी पत्रकारिता उस समय बच्चों पे भरोसा करके हो गई होती कि ये क्या हो रहा है, क्योंकि इसने जितने लाखों जिंदगी बर्बाद की, तो मुझे लग रहा है शुरू से ही बच्चे तो एग्जाम देते हुए समय कह रहे थे और उन पे लाठियां बरसाई जा रही थी
जी।
तो इसी वजह से उन्होंने एग्ज़ाम से पहले ही आ, सुप्रीम कोर्ट में और कोर्ट में लोग चले गए थे बच्चे चले गए थे। जब ये सब चीज़ें हुई थी रिज़ल्ट से पहले ही जब चार जून को रिज़ल्ट आया उससे पहले ही कि भाई किस तरह की अनियमितताएँ हुई हैं।
रिजल्ट से पहले ही।
अब मैं कह रहा हूँ कि यही उदाहरण सीयूटी में है।
हाँ बिल्कुल। है।
यानी हर जगह इस तरह से वो हो रही है बच्चा एक तो पहले से ही इतना तनाव में है, फिर उसे कोचिंग लेनी है लाखों रुपए खर्च करके, फिर वो एग्ज़ाम सेंटर जाता है, वहाँ इस तरह की अनियमितताएँ होती हैं, फिर वो एग्ज़ाम पास करता तो पता चला कि उसने अच्छा किया है, लेकिन तब भी वो कुछ लोग पैसा देकर इतना अच्छा कर चुके हैं कि वो कहीं है नहीं।
कर चुके हैं।
लेकिन आज की तारीख में भी आप धर्मेंद्र प्रधान का बात कर रहे हैं, लेकिन उनका जो ट्वीट मैंने देखा उसमें तो कहीं से किसी की जवाबदेही नहीं, उन्होंने यह भी नहीं कहा कि हम इंक्वायरी
तो कितना तनाव? नहीं, जवाबदेही नहीं है, बिल्कुल जवाबदेही नहीं
हाँ पर
बैठा रहे हैं,
नहीं,
एक सरकार की
इंक्वायरी नहीं, इंक्वायरी बैठाने की बात तक नहीं
कोई जवाबदेही
संज्ञान लिया गया है।
की।
हाँ संज्ञान लिया गया है।
बस वो उन्होंने दोहरा दिया कि भाई जो सुप्रीम कोर्ट ने में कहा गया केंद्र सरकार ने कि हम इनका री एग्ज़ाम करा लेंगे, वो करा लेंगे।
करा
तो ये एक बड़ी मुझे लगता है कि ये गैर ज़िम्मेदारी की बात है।
और इस पर हम ये जरूर कह सकते हैं कि संसद का सत्र शुरू हो रहा है और निश्चित तौर पर जिस तरह से विपक्ष ने इसे मुद्दा बनाया है, तो पहला हंगामा उम्मीद है कि संसद में NEET पर ही और देश के भविष्य पर होगा। अब हम चलते हैं अपने दूसरे मुद्दे पर, वह भी बहुत अहम है, मोदी तीन, यानी जो तीसरा दौर शुरू हुआ है देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi का, गठबंधन की राजनीति का, उसमें क्या कुछ बदला है या जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है कि चाल चरित्र चेहरा वही है, बस गठबंधन की लटकन है। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि बहुत साफ साफ दिखाई दे रहा है कि शपथ ग्रहण करते ही तमाम मंत्रियों ने जो अपना पुराना एजेंडा है उसे दोहराया। बस मिसाल के तौर पर देखिए कि किस तरह से कि अर्जुन मेघवाल क्या बोलते हैं कि हम यूसीसी पर और सीएए पर उसी तरह से काम करेंगे और ये हमारी प्रायोरिटी है। इस पर क्या है पंच, बताएंगी अदिति।
भाषा मेरा इस पर पंच ये है कि जैसे अंग्रेज़ी में कहते हैं कि old wine in new bottle वही वही है। मोटा मोटी वही चलेगा जो पिछले दस सालों से चल रहा है। ठीक है, गठबंधन के वो तो आपने पहले भी जैसे कमेंट किया था कि मंत्रालय जिस तरह से दिए गए हैं तो मेरे हिसाब से मोटा मोटी वही चलेगा जो चल रहा है।
मुकुल, क्या है इस पे आपका पंच?
मेरा साफ मानना है कि कुछ नहीं बदला है, बस मोदी 2.0 की जगह 3.0 हो गया है। जिस तरह मंत्रालयों का बंटवारा हुआ है और जिस तरह से लग रहा है कि Modi सरकार उसी मनमाने तरीके से चलेगी। अब ये विपक्ष पे है कि वो उसे किस तरह से कंट्रोल कर पाता है। भाषा इस पर क्या है आपका पंच?
मुकुल, मेरा मानना बिल्कुल साफ है लाइटर मोड पे है कि एक चीज चेंज हुई है कि मोदी जी दिन में जो चार पांच बार कपड़े बदलते थे, अब एक ही कपड़े में दिखाई दे रहे हैं। लेकिन संदेश उन्होंने दे दिया है अपने तमाम गठबंधन के दलों को कि आपको जो मिलना है वही मिलेगा, ज्यादा की आप मांग मत कीजिए। और आज तो यह भी साफ आ गया है कि स्पेशल स्टेटस ना आंध्र को मिलने वाला है ना बिहार को, यानी अब वे अपनी जान बचाएंगे कि वहां पर बड़े पैमाने पर तोड़ ना हो। अदिति, एक जो साफ दिखाई दे रहा है, क्योंकि बहुत से लोग कह रहे थे कि गृह मंत्री पर भी चंद्रबाबू नायडू को हो सकता है कि तकलीफ हो और वो ना तैयार हो इसके लिए। तमाम जगहों पे खबरें भी चल रही थी, स्पीकर को लेकर अभी भी स्पेकुलेशन चल रहा है।
उन पर भी केसेस है ना।
हाँ, स्पीकर को लेकर भी काफी स्पेकुलेशन चल रहा था। लेकिन जो मलाईदार या जो पावरफुल मंत्रालय हैं वह तो मोदी जी ने जहां जाने थे वहीं गए हैं। और उसको लेकर भी खबरें थी कि यहां तक कि मंत्रियों को पता नहीं था, जब वो मीटिंग में बैठ गए तब एक लिफाफा आया, लिफाफा खोला गया और पता चला कि किसके पास क्या मंत्रालय है। यानी मोदी अपने स्टाइल में कायम है। तो गठबंधन वाले दल करेंगे क्या?
हाँ, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपसे इस चीज में सहमत नहीं हूँ कि चेंज है। मुझे लगता है ये भी बहुत सोची समझी इमेज बिल्डिंग है कि कपड़े नहीं बदले दो तीन दिन, एक भाषण में पंद्रह बार एनडीए एनडीए बोला, MODI सरकार नहीं बोला, ये सब एक सोची समझी है। अभी शुरू में अपनी वो दिखा रहे हैं।
क्या गठबंधन क्या करेगा?
गठबंधन देखिए, एक तो पहले देखना पड़ेगा कि स्पीकर कौन बनता है, वो एक बहुत अहम चीज है कि संसद किस तरह से संचालित होता है, उसमें स्पीकर का क्या कौन बनता है, कहाँ से बनता है, उससे बहुत कुछ तय होता है, ऐसा मुझे लगता है। बाकी गठबंधन मुझे लगता है अभी तक नीतीश और नायडू जो हैं वो पहले भी चुप ही रहे हैं नहीं इसी गठबंधन में कितनी कितनी चीजें हुई हैं, चाहे गुजरात का मसला हुआ है, चंद्रबाबू जी ने जरूर स्टैंड लिया था, लेकिन मुझे लगता है मोटा मोटी अभी एक डेढ़ साल तक तो ऐसे ही चलेगा मामला।
आ, मुकुल, नीतीश क्या करेंगे? क्योंकि नीतीश वाला जो हिसाब है आ, कि उनको क्या मिला मंत्रालयों में, उस तरह से कोई मंत्रालय इस तरह से नहीं मिला, और अगर स्पेशल स्टेटस भी नहीं मिलता बिहार को, तब वो, क्योंकि उनका सबसे पहले चुनाव है, तो उनको क्या हासिल होगा, कैसे वो अपना बचाएंगे?
हाँ, वही एक बड़ा सवाल है। लेकिन ये सोचना है कि गठबंधन इसके अलावा अभी और क्या कर सकता था? क्योंकि वो क्यों करेगा कुछ? क्योंकि एक सत्ता जो जिसमें वो एनडीए जिस गठबंधन में था वो सत्ता में आ रही थी। तो वो जैसे इंडिया वाले भी ये लगाए हुए थे कि इधर आ सकते हैं, इंडिया के समर्थक लगाए हुए थे, वो क्यों आ सकते हैं? क्योंकि वहाँ भी बहुत जोड़ तोड़ से सरकार बनती। तो यहाँ जब एक स्वाभाविक एक गठबंधन पहले से बना था, अब यह है कि वो बार्गेन नहीं कर पाए। अब वो बार्गेन क्यों नहीं कर पाए? हो सकता है सबको अपने अपने राज्य वो उसे उन्हें बिहार की चिंता हो, उन्हें आंध्र की। जैसे आपने कहा स्पेशल स्टेटस, ये ज़रूर उनके लिए बहुत बड़ा मुसीबत पैदा करेगा ये वाला मामला, क्योंकि उन्होंने कहा था कि इसे हम हल कर लेंगे किसी तरह मिलजुल कर।
एक संक्षेप में मैं चाहूँगी कि क्योंकि हम जब मोदी तीन की बात कर रहे हैं, जब ये सब कुछ हो रहा है तो हमें दिखाई दे रहा है कि राज्यों में आक्रोश, असंतोष पैदा हो गया है और गठबंधनों में ही पैदा हो गया है। जैसे महाराष्ट्र में सीधे सीधे अजीत पवार नाराज़ रहे, आए भी नहीं, उनको कैबिनेट मंत्री भी नहीं मिला, एमओएस मिला, उन्होंने नाराज़गी ज़ाहिर कर दी।
नाश्ता, बिल्कुल।
एकनाथ शिंदे दल नाराज़ दिखाई दे रहा है। पश्चिम बंगाल में बड़े पैमाने पर बवाल है खुद बीजेपी के भीतर। तो मोदी जी के लिए इंटरनल फाइट भी बड़ी नई चीज़ होगी, क्योंकि यूपी जब हम आप बात कर रहे हैं तब संगीत सोम ने संजीव बालियान पे फिर आरोप लगा दिया है कि भ्रष्टाचार उन्होंने किया और ऑस्ट्रेलिया में क्या क्या पैसे हैं उनके।
हाँ, तो ये तो आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि दो चीजें तो ये इनके लिए, मोदी जी के लिए चैलेंज रहेंगी अभी कुछ समय तक, क्योंकि कुछ अभी चुनाव और असेंबली के आने हैं महाराष्ट्र वगैरह। बट हाँ, पार्टी के अंदर और गठबंधन के अंदर ये अभी चैलेंजेस रहेंगे, उनसे जूझना पड़ेगा काफी समय तक, और महाराष्ट्र में खासकर।
महाराष्ट्र में इसलिए भी हलचल दिख रही है कि वहाँ बहुत जल्दी चुनाव है, इस साल चुनाव है, और वहाँ जो शिंदे और पवार, अजीत पवार, ये बहुत अच्छा नहीं कर पाए, तो वहाँ का मसला ये है। बिहार स्टेबल है, उसकी सरकार चल रही है एनडीए के साथ, बीजेपी के साथ, नीतीश बाबू की।
हम्म।
आंध्र में नई बनी है तो वहाँ नहीं है। महाराष्ट्र का झगड़ा अभी और बढ़ना है। यूपी अभी मुझे लगता है कि इसी तरह से रखेंगे योगी जी को और इसे थोड़ा सेटल करने की कोशिश करेंगे।
लेकिन मुकुल जी, भाजपा के अंदर तो मेरे को लगता है हर राज्य में कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रही है।
चलिए आइए, यही से यही से अब हम चलते हैं, इसी से जुड़ा हुआ है तीसरा हमारा आज का सवाल, आज का मुद्दा, और वह बहुत दिलचस्प है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, उसके प्रमुख मोहन भागवत सामने आते हैं, छपते हैं, हेडलाइंस बनते हैं और वह नसीहत देते हैं कि शक्ति के साथ संयम भी जरूरी है।
आप देखिए।
वह संदेश देते हैं कि अहंकार किसी भी प्रधान सेवक तो नहीं बोलते हैं, लेकिन सेवक का अच्छा नहीं है। कई कई शब्द इस्तेमाल करते हैं वे, और उसका क्लियर मैसेज जाता है कि वो मोदी जी को एक सबक दे रहे हैं, एक लेसन दे रहे हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, ऑर्गेनाइजर में लेख भी छपता है और देखिए पूरी हेडलाइंस तमाम अखबार, तमाम टीवी चैनल बताते हैं कि अब RSS दूसरे मोड में आ रहा है और मोदी जी को उससे सीखना पड़ेगा। ये जो शातिराना दांव है, इसे हम कैसे देखें, इस पे क्या है पंच, मुकुल बताएँ।
आ, मेरा साफ़ मानना है कि RSS और बीजेपी दोनों के लिए डैमेज कंट्रोल और फेस सेविंग का मामला है। यानी मोदी जी को जितनी सीटें घटी हैं वो ना तो उनकी जन विरोधी नीतियों की वजह से घटी है, ना जनता के गुस्से की वजह से घटी है, ना विपक्ष की वजह से। ये RSS ने हाथ खींच लिया तो इस यानी RSS सर्वोपरि हो गया और RSS और बीजेपी एक ही है, ये मानकर चलिए। तो वो एक अपनी तरह से दिखा रहे हैं कि हम किसी और की वजह से नहीं हारे, हम अपनी ही वजह से हार गए और हम सुधार लेंगे इसे।
अदिति, क्या है इस पे आपका पंच?
मेरा पंच इसमें यह है भाषा कि मैं RSS मान के चल रही हूँ कि ये हाथी के दांत खाने के और हैं और दिखाने के और हैं। ये सिर्फ़ बोला जा रहा है क्योंकि इनके पाँव के नीचे से ज़मीन थोड़ी सी खिसकी है, चाहे आप माने या ना माने यही कारण है, बाकी चेहरा वही है। भाषा आपका पंच।
अदिति, मेरा बिल्कुल साफ़ मानना है, मैं आपसे सहमत नहीं हूँ। RSS के खाने के दांत भी वही हैं और दिखाने के दांत भी वही हैं। और दरअसल वही भाजपा की जनक है। यहाँ पर दोनों को एक अलग अलग प्लेटफॉर्म पर डाल दिया गया है ताकि पक्ष भी मैनेज हो जाए और विपक्ष भी मैनेज हो जाए। जो भत पिटी है भारतीय जनता पार्टी की 240 को पार नहीं किया, उसे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? और यह बताना कि हम सर्वश्रेष्ठ हैं, हम ही दरअसल गाइडिंग फोर्स हैं, यह एक शातिराना दाव है मेरी नज़र में। अदिति, जिस तरह से दिखाई दे रहा है, माहौल बनाया जा रहा है, उसमें मुझे लगता है कि दो व्यूज़ आए हैं कांग्रेस की तरफ़ से भी। जयराम रमेश ने तुरंत कहा कि अब MODI सरकार को RSS से सबक लेना चाहिए। लेकिन इस मुद्दे पे मुझे लगता है पवन खेड़ा का स्टैंड, जो कांग्रेस प्रवक्ता हैं, बहुत मैच्योर दिखाई दिया। उन्होंने कहा कि अरे माटी तो आप ही की है, ये सब तो बोया आप ही ने है और माली भी आप ही हैं।
जी।
ये नफरत की जो सारी बुआई हुई है, इसके तो माली आप ही हैं, आप ही ने पैदा किया है ये सारा। इसलिए आप अब ये ना बताइए कि हाँ, आप बहुत अच्छे हैं और बीजेपी थोड़ी सी गड़बड़ अहंकारी और नफरतखोर हो गई थी। तो ये स्टैंड एक दो विपक्ष में भी दिखाई दे रहे हैं।
हाँ, तो इसमें मेरा मेरा मानना ये है कि RSS ठीक है, उन्हीं की ज़मीन के हैं, लेकिन मेरे जो जितना मेरी समझ में आ रहा है कि ये थोड़ा सा गुजरात लॉबी जिसे कहते हैं ना, उस पे थोड़ा अटैक है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का, क्योंकि देखिए संगठन जो है उनका थोड़ा तो कमज़ोर हुआ है, नहीं तो इतनी कम सीटें मेजोरिटी तक बीजेपी नहीं लेके पा, आ, आ पाई है। तो इसीलिए मेरा मानना ये है कि ये RSS जो है, जो कह रही है, ये सिर्फ़ जो मुकुल जी ने कहा है मोस्टली फेस सेविंग है और डैमेज कंट्रोल है। इससे ज़्यादा कोई उनके मन के अंदर ये नहीं है कि मणिपुर की तरफ़ देखिए जी मणिपुर जल रहा है या कुछ जल रहा है।
लेकिन एक बात है मुकुल कि पहली बार RSS मुखिया मणिपुर का ज़िक्र कर रहे थे, जबकि मोदी जी एक बार भी ज़िक्र नहीं कर पाए।
और सब जगहों पे जो खबरें छपी, भगवत राइट करके छपा, आज भी इंडियन एक्सप्रेस ने उस पर एडिट लिखा है कि अहंकार थोड़ा छोड़ देना चाहिए, थोड़ा ये पीछे हो जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो नीतियाँ हैं जिनकी वजह से भारतीय जनता पार्टी को ये हार मिली, उसका तो ज़िक्र ही कहीं नहीं है। ये तो सिर्फ़ बात हो गई कि भाई आपने विपक्ष पे बहुत मंगलसूत्र, मुस्लिम ये सब कर दिया, ज़्यादा विश्वमन कर दिया, थोड़ा कम करना चाहिए था। तो ये तो मुद्दों को गायब करने वाली बात हो गई है।
वही वाली बात है। अगर मणिपुर की याद थी तो भागवत जी से भी ये सवाल हो सकता है कि वो भी इस साल भर में बोल सकते थे।
बोल सकते थे।
पूरे चुनाव के दौरान उनकी कई स्पीचेज आई, कई उनकी नसीहतें आई हैं बीच बीच में, पर उन्होंने कभी मणिपुर पर नहीं बोला। उन्होंने भी बिल्कुल अब चुनाव बीत गया, रिज़ल्ट आ गया तो उस तरह। हाँ कुछ चीज़ें ज़रूर बदली हैं, जैसे जेपी नड्डा ने इस दौरान बयान दिया था कि हम RSS की ज़रूरत नहीं, और मणिपुर की बात बोलना ही अपने आप में एक मोदी जी पर एक सवाल तो है।
हाँ हाँ हाँ।
तो ये एक चीज़ तो है कि उन्हें इस पर संज्ञान, लेकिन वही वाली बात है कि उनका जो ही, उनका एजेंडा है वो, वो उसे ही लागू कर रहे हैं। ये वो हुआ कि एक पिता ने अपने बेटे को डांटा कि भाई तुम थोड़े ज़्यादा बिगड़ गए, थोड़ा वो रहो, पर इससे ज़्यादा उम्मीद मत पालिए कि RSS कोई बहुत मॉरल अथॉरिटी है।
हम्म क्योंकि मैं आ, मुझे लगता है कि ये बहुत अहम है समझना कि दरअसल जो नफरत की खेती भारत में हो रही है, जो भारतीय जनता पार्टी लगातार मुसलमानों, माइनॉरिटी को नफरत इस इंतहा हो गई है कि पहला पहली कैबिनेट है, पहली कैबिनेट है भारत के इतिहास में आज तक जिसमें कोई मुसलमान नहीं है।
जिसमें कोई।
और इस बात पर भाजपा और RSS दोनों को गर्व है। और हमें यह भी याद रखना चाहिए कि 2025 में RSS के 100 साल पूरे होने वाले हैं, लिहाजा उसका जो एजेंडा है, मैं उसी एजेंडे से जोड़कर मोहन भागवत ऑर्गेनाइजर के इस लेख को देख रही हूं। यह दांव है, चित भी मेरी पट भी मेरी, बाकी आप सब लोग घंटे बजाते रहिए। शुक्रिया बहुत बहुत मुकुल और अदिति।